सो गाइस आज के इस वीडियो में हम लोग देखेंगे कि दो मैट्रिक्स को कैसे हमको ऐड करना है, ठीक है। तो मान लो एक मैट्रिक्स आपको दी हुई है ए इज इक्वल टू, और मान लो ये कुछ इस तरह से दिखती है one two seven eight eleven twelve, और यहाँ पर कोई छोटा नंबर मैं ले लेता हूँ, मान लो टू एट वन, जल्दी से ले लेता हूँ, छोटा इसलिए ले रहा हूँ क्योंकि यार ऐड करना आसान होगा। और ये यहाँ पर हमारा इलेवन है, तो यहाँ पर उसी के साथ मैं एक बी ले लेता हूँ, और मैं यहाँ पर b is equal to ले लूँगा क्या, b is equal to भी कोई एक छोटी सी मैट्रिक्स ले लेता हूँ, one one zero seven two three four seven five, मान लो ये हमारी मैट्रिक्स है, ठीक है। तो a प्लस बी अगर मुझे निकालना है तो a प्लस बी निकालना बहुत स्ट्रेट फॉरवर्ड है, ठीक है। वन को वन से जोड़ दो, इस तरह से दो हो जाएगा, दो को सात से जोड़ दो नौ हो जाएगा, सात को चार से जोड़ दो सात चार ग्यारह, फिर आठ और एक नौ, ग्यारह दो तेरह, बारह सात होता है आपका उन्नीस, और फिर दो आठ तीन ग्यारह, पाँच और एक छः। आई होप मैंने कोई गलती नहीं करी ऐड करने में। यहाँ पर a प्लस बी की वैल्यू जो है आ गई। लेकिन अगर मैं आप लोगों को बोलूँ कि यार ये जो मैट्रिक्स है जो कि थ्री बाई थ्री की मैट्रिक्स है, यानी कि इसमें तीन रोज़ हैं तीन कॉलम्स हैं, तो ये थ्री बाई थ्री की है और ये भी थ्री बाई थ्री की है, और अगर आप ऐड करोगे तो मैट्रिक्स को तो वो भी थ्री बाई थ्री की ही आएगी। तो अगर मैं आप लोगों को कुछ ऐसा बोलूँ यार थ्री बाई थ्री की मैट्रिक्स को आप थ्री बाई थ्री से ऐड करो, तो आप इसको हार्ड कोड करके लिख सकते हो, यानी कि आप कुछ ऐसा फॉर लूप वगैरह लगा के लिख सकते हो कि बड़े आराम से आपका काम हो जाएगा। आप इन दोनों को ऐड करने का हार्ड कोड कोड लिख सकते हो, hard coded line of code. But अगर मैं आप लोगों से कहूँ कि एन बाय एन की मैट्रिक्स है, यानी कि एन बाय एन की मैट्रिक्स आपको दी जाएगी और एन उसमें रोज़ होंगी और एन कॉलम्स होंगी, ठीक है, तब आप क्या करोगे? अगर मैं ऐसे आप लोगों को दे दूं तब क्या करोगे आप? या फिर मान लो मैं आपको कुछ ऐसे बोलूं कि यार एम क्रॉस एन की होगी, एम क्रॉस एन की ए होगी और जो बी है वो भी एम क्रॉस एन की होगी, और अब आपको इन दोनों को जोड़ के जो है ए प्लस बी निकालना है और उस मैट्रिक्स को प्रिंट कराना है, ठीक है, तब आप क्या करोगे? तो उन केसेस में हम लोग क्या करते हैं, उन केसेस में आप लोगों को एक जनरलाइज प्रोग्राम लिखना पड़ेगा, यानी कि आप यहाँ पर हार्ड कोड नहीं कर सकते कि आपका लूप तीन तक जा रहा है, चार तक जा रहा है या कहाँ तक जा रहा है। हम उन केसेस में प्रोग्राम जो लिखेंगे वो हमारा फॉर लूप एक एम तक चलेगा और दूसरा फॉर लूप एन तक चलेगा, और एम और एन जो है वो यूज़र इनपुट होंगे, ठीक है। तो वो हमारे क्या होंगे, यूज़र इनपुट होंगे। तो हमको इस चीज़ को बनाने के लिए पाइथन प्रोग्रामिंग में इनपुट फंक्शन का यूज़ करना पड़ेगा और उसको टाइपकास्ट करना पड़ेगा इंट में। अगर नहीं पता ये क्या है तो चलो मेरे साथ वी एस कोड में और इसकी बात ही कर लेते हैं। सो गाइस एक नया फोल्डर बनाया है अभी और उसके अंदर एक नया प्रोग्राम डाल रहा हूँ मेन डॉट पी वाई। और जब भी नया आप लोग एक फोल्डर बनाते हो वी एस कोड में तो कभी कभी यहाँ पे आपसे वो पूछता है कि भाई कौन सा पाइथन आप यूज़ करना चाहते हो तो दैट्स टोटली नॉर्मल आप क्लिक कर लें, अगर आपका मल्टीपल पाइथन इंस्टॉल्ड है तो वो पूछता है कौन सा यूज़ करना चाहते हो, आप सेलेक्ट कर लें, ठीक है। अब यहाँ पर मैं क्या करूँगा, सबसे पहले बोलूँगा enter the value of m, ठीक है, यूज़र से। तो मैं m is equal to कर दूंगा इंट ऑफ इनपुट, क्योंकि जो इनपुट फंक्शन होता है वो हमें मालूम है कि बाय डिफ़ॉल्ट जो उसकी वैल्यू होती है वो एक स्ट्रिंग होती है। मैं यहाँ पर लिखूँगा enter the value of, enter the value of what, enter the value of m, ठीक है, और बैक स्लैश एन। फिर उसके बाद जो एन होगा वो भी एग्जैक्टली सेम ही प्रिंसिपल पे काम करेगा, एन हो जाएगा यहाँ पर। अब मैं यहाँ पर क्या करूँगा, दो matrix को ऐड करने के लिए सबसे पहले क्या करूँगा, जो मेरी matrix है, अगर मान लो वो कुछ इस तरह से दिखती है, मैं यहाँ पर बोल देता हूँ एंटर द matrix, ठीक है, प्रिंट एंटर matrix एम और सिमिलरली एंटर matrix एन, ठीक है। अब मैं यहाँ पर क्या करूँगा, या matrix एम नहीं matrix ए होगा यहाँ पर, क्योंकि एम और एन तो जो है वो उनके रोज़ और कॉलम्स है, उसका साइज़ है। तो मैंने बोल दिया matrix ए को आप एंटर करें और मैं कहूँगा A is equal to matrix, ठीक है, इस तरह से। अब आपको ये क्या हो गया, ये क्या किया, बताता हूँ ये क्या हुआ। ये क्या रिटर्न करेगी, ये यूज़र एंटर्ड matrix जो है वो रिटर्न करेगी। तो मैंने यहाँ पर एक फंक्शन बना दिया है matrix, जो कि मैं अभी डिफाइन कर देता हूँ। यहाँ पर मैं matrix करके एक फंक्शन डिफाइन करूँगा जो कि matrix ऑफ साइज़ एम और एन लेगी। तो मैं यहाँ पर एम एन दे दूंगा इसको, यहाँ पर भी मैं एम एन दे दूंगा इसको, और मैं यहाँ पर क्या करूँगा, दो फॉर लूप चलाऊंगा, for I in range M और उसके बाद for J in range N, ठीक है। एम क्रॉस एन matrix मैं यहाँ पर ले रहा हूँ यूज़र से। मैं यहाँ पर क्या करूँगा, मैं यहाँ पर लिखूँगा कि जो मेरी matrix है, यानी या यानी कि जो मेरा आउटपुट है वो सबसे पहले एक खाली लिस्ट होगी, ठीक है। तो मैं क्या करूँगा यहाँ पर, सबसे पहले लिखूंगा row is equal to blank. ये तो मेरी आउटपुट matrix है, ठीक है, ओ है मेरी आउटपुट matrix. रो को मैंने ब्लैंक किया, मैं कहूँगा अब रो डॉट अपेंड, रो में आप क्या अपेंड करो, रो में आप अपेंड कर दो वो नंबर जो कि यूज़र ने इनपुट किया है, तो उसको मैं I N P मान लेता हूँ और मैं कह दूंगा यहाँ पर I N P is equal to, और यहाँ पर मैं लिख दूंगा इनपुट और इंट ऑफ इनपुट लिखूंगा मैं। और मैं इस प्रोग्राम को एक्सप्लेन करूंगा, बाय द वे बता दूं पहले ही मैं आपको, अगर आपको ऐसा लग रहा है कि यार मैं सिर्फ लिखे जा रहा हूँ, नहीं, मैं इसको एक्सप्लेन करूंगा बिगिनर्स के लिए, वरना तो आपको समझ में आ ही रहा होगा मैं क्या कर रहा हूँ। मैं यहाँ पर लिखूंगा एंटर जो मेरा ओ, और मैं यहाँ पर आई जे लिखूंगा, और यहाँ पर मैं इस तरह से लिख दूंगा आई और इस तरह से लिख दूंगा जे। अब आप लोग कह रहे हो ये क्या किया मैंने, तो मैं एफ स्ट्रिंग यहाँ पे यूज़ कर रहा हूँ। एफ स्ट्रिंग से क्या होता है ना कि जैसे मान लो मेरा ये ओ आई जे मैंने ऐसे लिखा, एफ स्ट्रिंग, अगर मैं यहाँ पर एफ लगा दूंगा तो यहाँ पर मुझसे बोलेगा ओ वन टू या ज़ीरो वन, जो भी वैल्यू आई जे की है।
मैंने रो को लेके अपेंड, रो में अपेंड कर दिया वो नंबर लेके, ठीक है। और मान लो हमारे पास जे कॉलम्स हैं अगर, तो एक बार एक हमारा रो जो है वो पूरी हो जाती है, फिर मैं क्या करूँगा, फिर मैं उस रो को अपेंड कर दूंगा आउटपुट में। तो मैं ओ डॉट अपेंड क्या कर दूंगा, मैं ओ डॉट अपेंड कर दूंगा रो। और फाइनली जब ये लूप ख़त्म हो जाता है तो मैं क्या करूँगा, तब मैं इस फॉर लूप के बाद रिटर्न कर दूंगा ओ, तो मेरे पास ओ रिटर्न हो जाएगा। तो अब देखते हैं यहाँ पर कि जो मेरी एम क्रॉस एन मैट्रिक्स है वो मैं यहाँ पर बना पा रहा हूँ या नहीं बना पा रहा हूँ। सबसे पहले ये देखते हैं इनपुट हम कर पा रहे हैं मैट्रिक्स या नहीं कर पा रहे हैं। सिर्फ ए को मैं प्रिंट करूँगा अभी यहाँ पर, सिर्फ ए को प्रिंट करूँगा, सिर्फ ए को। तो यहाँ पर मैं इसको ऐसे लिखता हूँ और enter the value of M मुझसे पूछा जा रहा है। मैं वैल्यू ऑफ एम लिख देता हूँ टू और वैल्यू ऑफ एन लिख देता हूँ वन। मैं दो ही वैल्यू एंटर करूँगा। तो मैंने वन लिखा और फोर लिखा और यहाँ पर आप देखो बिल्कुल सही सही मेरी जो मैट्रिक्स है वो यहाँ पर प्रिंट हो गई है। इसमें कॉलम्स कितने हैं, कॉलम्स वन है, रोज़ टू हैं, बहुत बढ़िया। तो ये मेरी मैट्रिक्स जो है वो इनपुट हो गई है। बाय द वे आपको बता दूं कि अगर मैं एक बड़ी मैट्रिक्स इनपुट करूं, मैं यहाँ पर एक काम करता हूँ, मैं यहाँ पर देखो एंटर मैट्रिक्स भी बोल रहा है, मैं इस प्रोग्राम को इंटरप्ट करके थोड़ी बड़ी मैट्रिक्स आपको इनपुट करके दिखाता हूँ। थ्री बाई थ्री की मैं भी करके दिखाता हूँ, ठीक है। तो one two three four five six seven eight nine यहाँ पर मैंने लिख दिया। तो ये देखो ये कुछ इस तरह से प्रिंट हुई मैट्रिक्स जब मैंने एंटर करी। तो आप यहाँ पे देखो, मैं यहाँ पर आप लोगों को बता देता हूँ कि जो आपकी मैट्रिक्स है वो ऐसे लिस्ट ऑफ लिस्ट बन के आ रही है, लेकिन ये कुछ इस तरह से आप इसको ऐसे लिख सकते हो और ये देखो ये बिल्कुल मैट्रिक्स की तरह भी दिख भी रही है, ठीक है। तो जस्ट एन एफ वाई आई आप लोगों के लिए जो बिगिनर्स हैं जिनको नहीं पता मैट्रिक्स के बारे में ज़्यादा, ये कुछ इस तरह से दिखेगी अगर मैं कस्टम इनपुट लूँगा मैट्रिक्स का, ठीक है। तो ये मैट्रिक्स कुछ इस तरह से दिखेगी। देखो यहाँ पर ये रोज़ हैं इसकी, ये कॉलम्स है। तो मैंने यहाँ पर इस तरह से ए के अंदर ले ली है मैट्रिक्स, बी के अंदर ले ली। अब मैं सम करूँगा मैट्रिक्स, तो मैं यहाँ पर लिखूँगा रिजल्ट या फिर S is equal to sum of A comma B. और मैं यहाँ पर बहुत ज़्यादा रिकमेंड करता हूँ कि आप लोग अपने जो प्रोग्राम्स हैं उनको फंक्शंस में लिखें। क्यों लिखें फंक्शंस में यार, देखो फंक्शंस बना के लिखोगे तो कल आपको कहीं और यूज़ करना पड़ गया अगर अपना फंक्शन, तो आप ले जा सकते हो, इसी फंक्शन को यूज़ कर सकते हो। तो डेफ सम ए बी मैं यहाँ पे लिखूंगा और ए बी का साइज़ तो मुझे पता चल ही जाएगा। मैं एज्यूम करूँगा कि इसका साइज़ बिल्कुल करेक्ट है। ए और बी जो है मैंने यहाँ पर दोनों को ले लिया है, ये दोनों ही लिस्ट ऑफ लिस्ट हैं। हम यहाँ पर करेंगे क्या, दो लूप चलाएंगे। हम कहेंगे for I in range len of len of A, ठीक है, और for J in range len of A zero. अब ये क्या किया मैंने, लेन ऑफ ए क्या होगा मेरा, देखो लेन ऑफ ए की अगर हम लोग बात करें तो लेन ऑफ ए मेरा, जैसे मान लो मैं आपको ये दिखाता हूँ, अगर लेन ऑफ ए क्या हो जाएगा, लेन ऑफ ए हो जाएगा इसके अंदर कितने लिस्ट है, यानी कि नंबर ऑफ रोज। देख लो इसकी लेंथ जो है आउटर वाली लिस्ट की अगर लेंथ की बात करें तो इसमें जितने रोज हैं उतनी लेंथ होगी, ठीक है इसकी।
उसके बाद जो कॉलम है for J in range len of zero, वो लेन ऑफ जीरो से आएंगे, यानी कि इसकी लेंथ जो मैंने सेलेक्ट किया है अभी, जो मैंने सेलेक्ट किया है अभी उसकी लेंथ नंबर ऑफ कॉलम्स है, और ये जो पूरी लिस्ट है इसकी लेंथ नंबर ऑफ रोज है। आप देख लो इसके अंदर जितनी लिस्ट है उतनी नंबर ऑफ रोज है, समझ गए ना। तो ये है हमारा लेन ऑफ ए, क्या हो जाएगा नंबर ऑफ रोज, मैं यहाँ पे लिख देता हूँ नंबर ऑफ रोज, और ये हो जाएगा मेरा नंबर ऑफ कॉलम्स, ठीक है। अब मैं क्या करूँगा, मैं यहाँ पर एक अपनी नई मैट्रिक्स बनाऊंगा, ठीक है। एक नई मैट्रिक्स में क्या बनाऊंगा, मैं यहाँ पर एक नई मैट्रिक्स कुछ इस तरह से बनाऊंगा जिसका नाम मैं रख दूंगा आउटपुट, ठीक है। आउटपुट इज इक्वल टू, मैं एक नई मैट्रिक्स बनाऊंगा इस तरह से, ठीक है। और मैं क्या करूंगा, आउटपुट में अपेंड करता जाऊंगा, क्या अपेंड करता जाऊंगा, सम इनका। तो मैं यहाँ पर इसमें ज़रा कोलन लगा लेता हूँ, और कोलन लगाकर मैं आ, मैंने गलती से शिफ्ट एंटर दबा दिया, इसको एग्जिट करते हैं। हाँ, तो मैं यहाँ पर क्या करूँगा, इसको मैं टॉप पे डाल देता हूँ यार, अजीब सा लग रहा है, पता नहीं क्यों ये जो मैट्रिक्स नीचे बीच में लगी हुई थी ना, वो पता नहीं क्यों अजीब सी लग रही थी। हाँ, मैं क्या करूँगा, यहाँ पर मैं लिखूँगा कि जो मेरी वैल्यूज़ है वो मैं आउटपुट में अपेंड करता जाऊँगा। तो मैं एक रो बनाऊंगा, जैसे मैंने पहले किया था बिल्कुल वैसे ही करूँगा। रो इज इक्वल टू मैं ऐसे बनाऊंगा और मैं कहूँगा कि भाई रो में अपेंड कर दो, क्या अपेंड करोगे, इन दोनों का सम, ठीक है, A I plus B J, ठीक है, row dot append A I plus B J में इस तरह से कर दूंगा, ठीक है। तो A I plus B J मेरा यहाँ पर आ जाएगा रो के अंदर, ठीक है, मैं रो में अपेंड कर दूंगा। और जैसे ही ये मैंने एक बार लिस्ट बना ली, तब मैं क्या करूँगा, तब मैं यहाँ पर इसको अपेंड कर दूंगा, किस में, मैं इसको अपेंड कर दूंगा आउटपुट में। तो मैं कहूँगा आउटपुट डॉट अपेंड रो, और फाइनली मैं रिटर्न कर दूंगा आउटपुट। अभी ये देखते हैं कि यार मैंने सही भी बनाया, क्योंकि मैंने बहुत फास्ट इस प्रोग्राम को लिखा है। तो अगर मैं यहाँ पर प्रिंट करूँ सम को, सॉरी एस को, तो क्या मेरी ये जो मैट्रिक्स है वो बिल्कुल सही सही आ रही है या नहीं आ रही है। तो जस्ट फॉर डीबगिंग पर्पस मैं ए और बी को भी प्रिंट कर रहा हूँ और फाइनली इन दोनों का सम करके भी प्रिंट कर रहा हूँ। तो मैं इस प्रोग्राम को जैसे ही रन करूँगा, आप लोग देखो enter the value of M four, four cross two matrix में ले रहा हूँ, और यहाँ पर देखो वन टू थ्री फोर मैं इस तरह से ले रहा हूँ और सेवन ले लेता हूँ, फिर सेवन, फिर ज़ीरो, फिर वन, ये मेरी मैट्रिक्स ए आ गई। मैट्रिक्स की बी की बात करते हैं, कुछ भी नंबर लेता हूँ, ठीक है, मैंने लगता है कुछ ज़्यादा ही डाल दी, मैंने इसमें गड़बड़ कर दी क्या, नहीं गड़बड़ नहीं करी, बिल्कुल सही लिखा है। तो ये मेरी मैट्रिक्स ए थी, ये मेरी मैट्रिक्स बी थी, और यहाँ पर आप लोग देखो मैंने कर दिया थोड़ी सी गड़बड़, और ये गड़बड़ मैंने क्या करी है, मैंने इन दोनों को सम नहीं किया है, इनकी वैल्यूज़ को मैंने आई जे को सम करना चाहिए था which is a mistake A I J को मुझे सम करना चाहिए था, मैंने पूरी पूरी लिस्ट को ही उठा के सम कर दिया। तो A I J plus B I J मुझे यहाँ पर लिखना चाहिए था। तो ये गलती हो गई। तो ए आई जे होगा, वो वैल्यू होगी, वो मैं रो में अपेंड करूँगा। चलो जी, फिर से करते हैं। ठीक है वन क्रॉस फोर Matrix को ही कर लेते हैं पहले। ठीक है तो यहाँ पर देखो मैंने वन टू थ्री फोर था फाइव सिक्स सेवन एट था, इनको भी ऐड किया, पाँच और एक छः आ गया, छः और दो आठ आ गया, और सात और तीन दस आ गया, आठ और चार बारह आ गया, तो ये मेरी Matrix आ गई। वापस अगर मैं रन करूँ थ्री क्रॉस फाइव Matrix तो one two zero three two one five two three four five six डाले पड़ा हूँ वैल्यूज़ डाले पड़ा हूँ। अरे मैंने गलती से एंटर दबा दिया, पता नहीं क्यों मैंने एंटर दबा दिया बिना कोई वैल्यू डाले। कोई बात नहीं यार, कोई बात नहीं, होता है ज़िंदगी में ये सब चीज़ें हो जाती हैं, ठीक है। तो इन सब चीज़ों की जो टेंशन लेने लग गया तो फिर पता नहीं फिर क्या करेगा वो ज़िंदगी में, अगर इतनी छोटी छोटी चीज़ों की भी आप टेंशन लेने लग गए तो। अब देखो मैं कीबोर्ड कितनी तेज़ तेज़ मार रहा हूँ, आपको नहीं मार रहा इतनी तेज़, ठीक है। वन ज़ीरो का ऐड किया वन, दो दो को ऐड किया चार, एक तीन को ऐड किया चार, चार तीन को ऐड किया सात, चार पाँच को ऐड किया नौ, पाँच एक को ऐड किया छः, छः दो को ऐड किया आठ, सात तीन को ऐड किया दस, ठीक है। अब एक बात यहाँ मैं बताता हूँ, देखो यार इस प्रोग्राम को आप लोग कॉम्पैक्ट करके लिख सकते हो, बट ओवरऑल लॉजिक सेम रहने वाला है, ठीक है। तो यहाँ पे थोड़ा समझा देता हूँ। सबसे पहले मैंने कहा कि भाई एम और एन की वैल्यू मुझे दे दो। मैंने इंट यहाँ पर इसलिए लगाया क्योंकि जो इनपुट होता है वो बाय डिफ़ॉल्ट एक स्ट्रिंग बनता है, और मैं नहीं चाहता कि ये स्ट्रिंग के तौर पे मैं एम और एन को लूँ, क्योंकि स्ट्रिंग के तौर पे लूँगा तो मैं ऐड नहीं कर पाऊँगा उनको। तीन और चार जो है चौंतीस हो जाते हैं स्ट्रिंग में अगर ऐड किया तो, तीन और चार सात होते हैं अगर दोनों ही इंटीजर हैं तो, ठीक है। इसलिए इंटीजर के फॉर्म में मैंने लेना चाहता था। अगला मैंने यहाँ पर एक फंक्शन लिखा जिसमें मैंने एक इनपुट Matrix करवाई यूज़र से, कहा कि भाई Matrix ए जो है उसको इनपुट करो, ठीक है। ऐसा करने के लिए मैंने एक खाली Matrix बना दी, जो आउटर Matrix थी ऊपर देखो आप, खाली बना दी मैंने। फिर उसके बाद मैंने एक रो बनाई, पहली रो यूज़र से इनपुट कराई और इस वाले रो वेरिएबल में अपेंड कराता गया। अपेंड का मतलब वैल्यूज़ ऐड करता गया जो जो यूज़र ने एंटर करी थी। एक बार यूज़र ने सारी वैल्यूज़ एंटर कर दी तो मैंने इस रो को, यानी कि जो वन टू थ्री रो मैंने बना ली, इसको मैंने इस पूरी जो आउटर मेरी खाली Matrix थी उसमें डाल दिया, तो ये यहाँ तक अभी आ गया। फिर यही काम मैंने फिर से किया, तो रो खाली थी मेरी, उसमें वैल्यूज़ आई फोर फाइव सिक्स, ये मैंने डाल दिया। फिर सेवन एट नाइन मैंने डाल दिया, और इसी तरह मेरी जो Matrix थी वो यहाँ पर मैंने तैयार कर ली। मैं चाहूँगा कि अगर आपको ये बहुत अच्छे से समझ में नहीं आया तो कॉपी पेन लो, आई जे की वैल्यू लिखो कॉलम बना के, और देखो कि किस आई की वैल्यू पर क्या हो रहा है, ठीक है। क्योंकि यार अगर ऐसा करोगे तो बहुत अच्छी क्लैरिटी आ जाएगी। फिर ए और बी Matrix जब मेरे पास आ गई, यानी कि इस तरह की लिस्ट ऑफ लिस्ट आ गई, तब मैंने एक फॉर लूप लगाया। मैंने कहा फॉर आई इन रेंज जितनी भी रोज़ हैं, फॉर जे इन रेंज जितने भी कॉलम है, ठीक है। तो रो और कॉलम आ गया, यहाँ पे थ्री थ्री था, थ्री टू भी हो सकता था।
मैंने खाली आउटपुट मैट्रिक्स बनाई, यानी कि जो आउटर वाली मैट्रिक्स थी वो बनाई, और एक फिर एक और खाली मैट्रिक्स बनाई जिसके अंदर मैं दोनों मैट्रिक्स का सम अपेंड करता गया। सेम प्रोसीजर मैंने अपनाया और इस बार मैंने अपेंड किया A I J plus B I J. पहले मैंने क्या अपेंड किया था, जो इनपुट यूज़र डाल रहा था वो अपेंड किया था। इस बार मैंने A I J plus B I J को अपेंड किया। फिर मैंने वो जो मेरी आउटपुट लिस्ट आ गई ना, यानी कि ये वाली जो मेरी लिस्ट थी वन टू थ्री, अब जो आएगी मेरी लिस्ट वो उसमें सम होगा दोनों मैट्रिक्स का, उसको मैंने अपेंड कर दिया और अपेंड करने के बाद फाइनली आउटपुट को मैंने रिटर्न कर दिया। बहुत सिंपल है, मुझे नहीं लगता कि किसी को प्रॉब्लम होगी। अगर है तो या तो आपके मैथ्स के कॉन्सेप्ट बहुत ज़्यादा हिले हुए हैं, विच इज़ टोटली फाइन यार, आप अपने मैथ्स के कॉन्सेप्ट ठीक कर सकते हो पढ़ के, बट मैट्रिक्स अगर आपको पता है क्या है तो स्ट्रेट फॉरवर्ड प्रोग्राम, ठीक है। अच्छी प्रैक्टिस आई होप करा दी मैंने आपकी। पाइथन के प्रैक्टिस प्रोग्राम्स की अगर प्लेलिस्ट एक्सेस नहीं करी है तो कर लेना उसको, वहाँ पे सारे प्रोग्राम्स मैंने बताए हुए हैं। काफ़ी लोग मुझसे लिंक मांगते हैं कि ये वाले प्रोग्राम का लिंक मुझे भेज दो, आ, उतना पॉसिबल नहीं हो पाता है। आप यहाँ पर अगर इसको आ, ये जो मैंने प्लेलिस्ट बना रखी है उसको एक्सेस करोगे तो आपको सारे प्रोग्राम्स यहीं के यहीं मिल जाएंगे, कोई दिक्कत आपको होने वाली नहीं है, ठीक है। सो अगर आप इसको ऐसे एक्सेस कर लो, एक एक करके इनको प्रैक्टिस करना स्टार्ट कर दो, तो ज़रा सोचो आपकी पाइथन की कितनी अच्छी प्रैक्टिस हो जाएगी। सो अभी के लिए इस वीडियो में इतने ही। यार वीडियो लाइक ज़रूर कर दिया करो, पता नहीं क्यों यार लोग वीडियो लाइक नहीं करते, बहुत कम वीडियो लाइक करते हैं, तो जो भी लाइक करेगा वीडियो को यार दिल से थैंक यू। अभी के लिए इस वीडियो में इतना ही guys, thank you so much guys for watching this video and I will see you next time.